हेलो इंटेलिजेंस वेलकम टो अक्षे चोप्रा मैंस बेटा हम 10 ख्लास स्टेंडर मैंस का 2023 का पेपर डिसकस कर रहे थे जिसका सेट 1 और कोड 311 है तो आज हम उसका सेक्शन D डिसकस करने वाले हैं बेटा जो पीछले A, B और C सेक्शन है वो उन सबका प्लेरिस्ट का लिंक जितने भी हमने P, Y, Qs और सेंपल पेपर कर रखे हैं सबका लिंक डिसक्रिप्शन में मैंशन है ओके तो आप डिसक्रिप्शन में जरूर विजिट करना वहाँ पर आपको सारे प्रिविश एर कोश्चन पेपर का लिंक मिल जाएगा प्लेलिस्ट का तो चलिए हम सेक्शन D से स्टार्ट करते हैं यहां पर सेक्शन D का फास्ट कोश्चन अबर 32 सेज कि अकोड ओफा सर्कल ओफ रिडिस 14 सेंटिमिटर एक कोड़ है सर्कल रिडिस 14 सेंटिमिटर है सब टेंड एंगल ओफ 60 डिग्री अड़ी सेंटर फाइंड दी एरिया ऑफ दी कोरॉस्पोंडिंग को माइनर सेजमेट्यूं माइनर सेजमेट्यूं माइनर सेजमेंक के अरिया आपने को और कोर्रोस्पोंडिंग मेजर साग्मिट का ऑघर forever करना ए ठीक है बेठा आपको मैंने लेक्चेर वीडियो में बड़ी डिटेयल के साथ बताया हुआ है बड़ा आसान होता है यह करना देखो 30 second number question है क्या था इसमें आपको जो central angle है theta है that is given to be 60 degree और जो अपना radius है R that is given to be 14 cm बात को समझ गए ठीक है अब हमने क्या करना है minor segment find करना है बेटा ये देखो कुछ इस तरह कहता है कि अगर मैं कहूं कि ये अपने पास एक circle है ठीक है ये circle है जिसका central angle क्या बेटा ये 60 degree है ये रहा ये central angle उसका 60 degree है ठीक है जी ये अपना हो गया minor segment हमने इसको find out करना तो आपको बताया हुआ minor segment कैसे find करते हैं कि हम इस sector का area find out कर लेते हैं और उस sector का area में से इस triangle का area हम minus कर देंगे इस triangle का area बात को समझ गए ठीक है अब देखो sector का area find out कर लो पहले sector का area क्या बनेगा आपका area of corresponding क्या corresponding minor sector area of corresponding minor sector minor sector का area क्या बन जाएगा बिटा theta by 360 degree into pi r square ओके ये तो formula लिख दिया formula बार बार बोलता हूँ जरूर लिखना है इसके marks होते है तो 60 upon 360 degree into pi r square pi mention नहीं है 22 by 7 करेंगे और r square हो गया 14 का square ठीक है 00 cancel 6 और 6 आगया ये तो ये बन गया 1 by 6 into 22 by 7 into 14 into 14 okay ठीक है जी चलो calculation करते है 2 3s are 6 2 7s are 14 और 7 7 cancel out ठीक है आगे 3 की किसी के साथ cutting नहीं हो रही तो ये बन जाएगा divide by 3 22 और 14 कितना हो गया 14 2s are 28 2 carry 14 2s are 28 308 आगया ठीक है ये क्या था अपना centimeter तो area of sector क्या बन गया इतना centimeter square जो भी आएगा ठीक है अब आगे देखो आगे हमने क्या करना है इस triangle का area minus करना है ठीक है अब triangle का area क्या आता बेटा area of triangle ठीक है अब देखो अगर मैं इसको naming देदू O, A, B ठीक है तो ये अपनी triangle बन जाएगी area of triangle O, A, B अचा अब area का formula आपको पता है half multiply, base multiply, height ठीक है जी अचा इसकी भी जरूरत नहीं है इसकी भी जरूरत नहीं है बेटा देखो मैंने आपको ये introduction में बताया हुआ मैं उसका link डाल दूँगा description में introduction में आपको बता रखा है कि जब भी central angle 60 degree बनता है तो ये हमेशा equilateral triangle बनती है ठीक है और equilateral triangle का जो area होता है वो होता है root 3 by 4 into side square, okay तो यहाँ पर बन जाएगा root 3 by 4 into side side का मतलब क्या है ये radius radius कितना है 14 का square ठीक है तो 2 7 again 2 and 7 ओके तो ये बन गया 49 under root 3 cm square अब हमने इस minor segment का area find करना तो दोनों को minus करना पड़ेगा तो बस therefore area of corresponding क्या corresponding minor segment तो minor segment का जो area है वो क्या बन जाएगा अपना अब बेटा ये 5 marks का पूरा है तो आपने एक एक line पूरी अच्छे से लिखनी है तब ही 5 marks मिलेने ठीक है तो क्या लिखेंगे इसको area of minor sector area of minor sector minus area of triangle O A and B समझ गे तो minor sector का area है ये वाला इसका area ये वाला है तो अब आपकी मरजी आप चाहो इसको points में convert कर दो जैसे मरजी कर दो ठीक है तो हम इनको points में convert करना चाहें तो ये बन जाएगा 3 1s are 3 फिर 0 3 2s are 6 2 0 20 तो इसको round off कर दिया तो कुछ इस तरह से बन जा अगर हम इस triangle का करें तो ये है 49 into 1.73 कितना आजाएगा cm2 इन दोनों को हम कर देंगे multiply 173 ये रहा और 49 ये रहा ठीक है 9 3 0 27 2 carry 63 65 12 12 एक ये बन जाएगा 7 7.9 और 5 84.77 अब हम इन दोनों को minus कर देंगे 84.77 तो ये बन गया 102.67 माइनस 84.77 दोनों को minus करके जो भी आजा cm2 अपना answer बन गया ठीक है यहाँ पर लिख देता हूँ 102.67 और यहाँ पर 84.77 जीरो ठीक है 9 11 47 98 ठीक है 17.90 आजाएगा आपका answer क्या आजाएगा 17.90 cm2 ठीक है अब देखो बता हो तो major segment क्या है circle का area में से इस minor segment का area माइनस कर देंगे तो major segment आजाएगा ठीक है तो circle का area क्या आजाएगा पहले तो circle का area find out करना पड़ेगा now now हम क्या करेंगे अब area of complete circle circle का area क्या होता है बेटा pi r square ठीक है तो pi again 22 by 7 radius कितना आगया 14 का square ओके तो ये बन जाएगा two 14 तो ये क्या बन गया 44 multiply 14 तो ये कितना centimeter square आगया 14 फोर जार 56 5 carry फिर 56 और 5 कितना आगया 61 तो 616 centimeter से ठीक है तो therefore area of major segment तो जो अपना major segment है उसका area क्या आगया बेटा area of circle area of circle उसमें से minus कर देंगे area of minor segment बस ये अपना answer आजएगा ठीक है कहीं calculation उपर नीचे हो गई हो तो प्लीज बता देना comment section में बता देना तो 616 minus पिछले area क्या निकला था 17.90 ठीक है समझ गे तो इन दोनों को minus कर रहा तो जो भी अपना है ये centimeter square आगया answer ठीक है तो इनको जब minus करेंगे wait a minute यहीं पर करता है 616 और 17.90 ठीक है 616 और 17.90 इनको कर देना है minus तो ये आगया 0 ये आगया 1 ये बन जाएगा 5 8 ये बन जाएगा 60 और 159 तो 598.10 ये बन गया 598.10 cm2 एक बार आप इसको खुद भी ट्राइ करना अगर कहीं पर आपको problem लगे कोई calculation mistake है तो please do let me know in the comment section ओके चलिए आगे बढ़ते हैं next question की तरफ next question भी बड़ा अच्छा बड़ा easy question है that is from AP the ratio of the 11th term to the 17th term of AP AP की 11th और 17th term की जो ratio है ratio is given ratio क्या given है बेटा 3 ratio 4 यानि की जो given है पहले वो लिख लो A 11 और A 17 3 ratio 4 ठीक है 33 33 है A 11 ratio A 17 is given to be 3 upon 4 तो A 11 का मतलब है A plus 10 D A 17 का मतलब है A plus 16 D ठीक है बेटा आपने उपर English में लिखना है let A be the first term and D be the common difference तो यह आपने बता देना वाँ ठीक है तो इसको cross multiply कर दो यह बन जाएगा 4 A plus 40 D equals to 3 A plus 48 D समझे तो 4 A minus 3 A बन गया A और 48 minus 40 क्या बन गया 8 D तो बेटा A की value तो in terms of D आगी A की value तो in terms of D आगी अब आगे देखो क्या पूछा उसने find क्या find करना है ratio of fifth term to twenty first term fifth or twenty first term की ratio बतानी है अपने को क्या बताना fifth or twenty first term की ratio बतानी है यह देखो wait a minute fifth term और twenty first term की ratio बतानी है समझे तो fifth term का मतलब हो गया A plus 40 और 21 का मतलब हो गया A plus 20 D समझे अच्छा A plus 4 D अब अच्छा A की value क्या आई थी बेटा ये देखो A की value 8D आई थी ना तो A की जगा तुम 8D पुट कर दो ठीक है A की जगा हम क्या करेंगे 8D पुट कर देंगे 8D प्लस 20 नहीं समझ गए ये क्या बन गया बेटा 8 और 4 12 और ये क्या बन गया 28 तो DD cancel ratio आगई ना अपने पास ठीक है तो इसको क्या करो 4 के double बेकट कर दो 4 3s are 12 और 4 7s are 28 कितना आगया 3 ratio 7 तो A5 ratio A21 कितना आगया बेटा 3 ratio 7 समझ गए चलो अब आगे देखते हैं कुछ और कुछ है तो आजी आगे भी है Also find the ratio of sum of first 5 terms to first 21 terms पहली 5 और पहली 21 terms का sum है उनकी भी ratio find out करनी है ठीक है तो इसको आगे continue करते हैं पहली 5 और पहली 21 terms यानि S5 और S21 find करना formula लगा दो 5 by 2 2 multiply A A कितना था ये देखो A कितना था 8D था ना ठीक है तो 2 A plus N यानि कि 5 minus 1 into D अपने को पता नी divide by ये क्या गया n by 2 2 A plus N minus 1 into D समझ गए ठीक है तो ये क्या आजाएगा बेटा ये 2 और 2 तो cancel कर दो ये बन गया 5 by 21 बाहर ये बन जाएगा 16 D plus 5 minus 1 4 D ठीक है जी divide by 2 A plus 16 D plus 20 D समझ गए ठीक है बिलकुल इजी बिलकुल असान तो 5 by 21 into 16 और 4 हो गया 20 16 plus 20 कितना आगया 36 ठीक है तो again DD cancel हो जाएगा ठीक है जी इसकी cutting तो मुझे लगता नहीं कहीं हो रही है कटिंग तो कहीं हो ही नहीं ठीक है तो यह आगया 100 अपॉन यह कितना बन गया यह बन गया इकी तिया त्रेंट हो 63 और 63 126 12 कैरी 63 64 65 75 तो यह बन जाएगा आपका अंसर बेटा यह तो कि ही है तोय tiden गालі कुछा में बस बन गएटिटेंगा एटिन यह बन जाएगा एटम यह हो यह जांगा ạफिफाइगा भॉन जाएटि चलो यह ठीक है तो यह क्या है तो अ अगर वह ऐसे डिवाइड की फ़ाम में पुच्छा तो यहां पे लिखना जब ratio की form में पुच्छा तो ratio में लिखके आएंगे ठीक है चलिए अब next question करते हैं next question भी AP का question है बड़ा अच्छा question है बेटा आपकी book से related है आपकी book में भी ऐसा question है देखो उस question में क्या है says कि 250 logs are stacked in the following manner ठीक है logs का मतलब क्या हो गया जो लकड़ी काड़ते हैं पेड़ काड़ते हैं ठीक है ट्रकों में बरे होते हैं वैसे logs लगाए हूँ है किस तरह से कि 22 logs are in the bottom row तो सबसे नीचे वाली में कितने हैं 22 है 21 in the next row उससे अगली row में कितने है 21 है 20 in the next row and so on ठीक है ऐसे च are there 250 logs be placed अच्छा टोटल कितने logs place करने है 250 200 लोग कितनी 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 रोज में आ सकते हैं यानि यहां पर sum दे दिया है एक बार ठीक है कितनी रोज यानि की n find out करना है यानि की s and 250 दे रखे हैं समझ गए ओके ना and how many logs are there in the top row और बोला top row में कितने logs हैं तो a n भी find out करना है ठ ठीक है चौलो अब आगे बढ़ते हैं question number 33 it is wait a minute हाँ यह रहा question number 30 अच्छा देखो बेटा इसकी AP क्या बनेगी इसकी AP कुछ ऐसे बन जाएगी न कि first row में 22 है फिर 21 है फिर 20 है तो यही तो AP बनगी ठीक है तो AP क्या बनगी 22 21 20 और this जहां पे हमारी first term आएगी 22 और common difference आएग गिवन टो भी 250 एन अपने को find करना है और एन भी अपने को find करना है तो यह अपना total question बन गया ले देके समझ गए समझ गए क्या कह रहा हूं चलो अब आगे बढ़ गए अच्छा सबसे पहले मैं आपको हमेशा बोलता हूं कि मैस का rule है जो भी चीज गिवन अगर उसका formula है तो formula लगा दो sn given sn का formula लगा ओ n by 2 2a plus n minus 1 into d ना formula जूर लिखना है इसके marks होते हैं बार बार बोलता हूं हर बार बोलता हूं तो n by 2 2a plus n minus 1 into यह रहा minus d तो यह वहाँ पर multiply हो गया तो 500 बन गया n44 minus n plus 1 समझ गए minus 1 अंदर multiply कर दिया ना तो 500 equal to यह बन गया n times 45 minus n तो 500 किसके equal आ गया बैटा 45n minus n square तो n square चले जाएगा left hand side पर तो बन जाएगी एक quadratic equation तो n square minus 45n plus 500 equals to 0 यह बन गया आपकी quadratic equation अब इसको solve करो वो आपका काम है तो इसको solve क्या करना है 500 500 के factor करो 500 के factor कर दो यह रहा 500 ओके टू तो 250 टू पर करेंगे तो 125 फिर 5 पर कर दिया 25 फिर 5 पर 5 एंड फिर 5 पर 1 ओके अच्छा अब हमने क्या करना है plus minus करके 45 बने तो देख लो भाइसा 45 कैसे बन रहा है अगर हम इनकी pairing कर दें आपस में और यह आपस में यह क्या बन गया 55 25 ठीक है और यह बन गया 5 टू जा 10 10 टू जा 20 और 25 और 20 मिलके 45 बन गया की नहीं ठीक है बिलकुल अजान बिलकुल इजी बिलकुल जिंपल था चलिए तो 20 और 25 दो नमबर मिल गए तो n2-20 n-25 n plus 500 equals to 0 तो यहां से n common आएगा n-20 यहां से 25 common आएगा तो फिर से n-20 equals to 0 तो n-20 common कर लिया तो n-25 बचेगा 0 तो यानि कि n की दो values आगई 20 और 25 अब बेटा दो values आगई n का मतलब क्या था n का मतलब क्या था दियान दो n का मतलब क्या था question में in how many rows तो कितनी rows में हम total उनको range कर सकते हैं तो इसका मतलब क्या हो गया हम 20 rows भी बना सकते है 25 भी बना सकते है बेटा ये थोड़ी possible है अगर 20 में 250 पूरे आगे तो 25 में कैसे आएंगे 25 में आगे तो 20 में कैसे आएंगे ये तो गलत बात होगी न तो हमें क्या करना पड़ेगा इसमें से किसी एक को reject करना पड़ेगा अब वो कैसे करेंगे बेटा वो बताएगा अपने को an ठीक है वो क्या बताएगा अपने को an देखो an का formula क्या था अपने को a plus n minus 1 into d इतना तो clear है ठीक है जी अगर मैं n को 20 ले लेता हूँ ठीक है मतलब कि मैं a 20 a 20 का मतलब 20th row में कितने लोगs है a 20 का मतलब क्या आगया 20th row में कितने लोगs है ये भी ठीक है ठीक है 20th row में कितने लोगs आएंगे तीन लोगs आएंगे तो इसको हम English में क्या लिखेंगे इसको हम English में लिखेंगे therefore 250 logs can be placed in 20 rows ठीक है and number of logs and number of logs in the last 20th row R कितने है 3 कितने लोगs है 3 अच्छा अब दूसरा case reject भी करना देखो कैसे reject होगा दूसरे case में क्या था a n is equals to a plus n minus 1 into d जहांपर 25 था तो a 25 का मतलब हो गया 25th row में कितने लोगs होंगे तो ये बन जएगा 22 plus 25 minus 1 into d तो ये बन गया 22 minus 24 यानि कि minus 2 आ गया तो बेटा 25th row में minus 2 लोगs पड़े होंगे तो minus 2 तो कोई number नहीं हुआ ठीक है तो इस वज़ा से ये 25 वाला क्या हो जाएगा reject therefore this case is rejected तो ये case क्या हो जाएगा बेटा reject हो जाएगा बात को समझ गए तो ये अपना question खत्म हो गया बिल्कुल simple चोटा सा असा question था चलो अब 34th question करते हैं बेटा देखो 34th question में क्या है कि sides a b and a c ठीक है add median a m of a triangle a b c are proportional to sides d e and d f and median d n of another triangle d e f show that a b c or d e f के हैं similar है अच्छा बेटा ये question मैं इस वीडियो में नहीं करवा रहा हूँ otherwise वीडियो बहुत बड़ी बन जाएगी ठीक है ये वाले question का link मैं उपर i button में डाज दूँगा पेटा वहाँ पर जाके जरूर देखना पूरे 10-15 minute लगा के मैंने इतने अच्छे से ये question बताया है ना कि ये मेरी guarantee है आप वो solution देख लोग आपको ये question कभी नहीं बूलेगा अक्सर बच्चों को ये बड़ा मुश्किल लगता है लेकिन वहाँ पर मैंने बड़े अराम से बड़े अच्छे से 10-15 minute लगा के ये question बताया हुआ है तो प्लीज वो वीडियो जुरूर देखना मैं i button में डाल दूँगा प्लस description में भी link डाल दूँगा चलो इसका हम अगला question करते है पार्ट B बड़ा अच्छा बड़ा interesting है पूरी के पूरी playlist का link बी डाल दूँगा प्लस अधेली वीडियो का link बी डाल दूँगा ठीक है चलो ABCD एक पैरलोग्राम है ठीक है अच्छा ये diagram दे रखी है ABCD पैरलोग्राम है P is a point on the side अच्छा अब next part देखो ADL ध्यान देना ALD बड़ी अच्छा आपका अंसर आजाएगा ये देखना ध्यान से ALD यहां से start कर लो AL and D समझे अब देखो ध्यान से कौन किसके पैलर है जो BP है वो AD के पैलर है B.AL पे है AL पे क्या है B. दूसरी तरफ क्या है P. ये AD के पैलर है बात को समझ गए अच्छा अब देखना इससे अपना अंसर कैसे आएगा बड़ा अच्छा अंसर आएगा बड़ा अब क्यूंकि ये दोनों पैलर है तो हम यहां पे B.P.T. लगा सकते है ठीक है इन ट्राइंगल ALD ALD में क्या है बड़ा जो B.P. है वो पैलर है AD के B.P. है वो पैलर है AD के Therefore by basic proportionality theorem जो कि मैं हर बार बोलता हूँ पेपर में पूरे spelling लिख के आने है अच्छा अब धियान देना बड़ा यहां पे क्या हमें को चाहिए था D.L. upon D.P. ठीक है ये देखो D.P. upon D.L. जो डिरेक्शन यहां पे फोलो कर रहे है वही दूसी तरफ यहां पे क्या था छोटा upon पूरा तो यहां पे भी क्या आएगा छोटा यानि A.B. upon पूरा A.L. तो A.B. upon A.L. इतना तो क्लियर है ठीक है जी अब देखो दियान से हमने पूरूफ क्या करना है D.P. upon D.L. यह रहा D.P. upon D.L. फिर A.B. upon A.L. यह रहा A.L. upon D.C. यहां पे D.C. आ गया बेटा देखो इसको रैसी प्रोकल कर दो न अगर मैं D.L. को उपर लिख दू D.P. को नीचे लिख दू तो यहां पर भी A.L. उपर हो जाएगा और A.B. नीचे हो जाएगा तो D.L. D.P. A.L. A.B. D.L. D.P. A.L. D.C. यहां पे प्रोब्लम आगी यह अपना D.C. है यह अपना A.B. है इनको सेम प्रूफ करना पड़ेगा तब ही अंसर आएगा और प्रूफ करने के बिटा जूरती नहीं है यह देखो तुमको कॉस्चन में क्या गिवन है A.B. C. D. इसे पैलोग्राम यह इसी दिन के लिए दिया था तो A.B. C. D. पैलोग्राम है तो हमें पता है पैलोग्राम की अपोजिट साइड सेम होती है तो A.B. और C. D. आपस में सेम हो गई तो इस A.B. की जगा मैं यह C. D. फिल कर सकता हूँ अंसर हो गया परूब ठीक है चलो इतनी सी बात ही तो सिंस सिंस A.B. C. D. इस आ पैलोग्राम देरफोर A.B. इकोज तू C. D. Y. बिकोज ओपोजिट साइड ओफ पी किसके एक को ला गया A.B. C. D. के तो यह अपने को प्रूफ करना था ठीक है यह सैगिंड पार्ट आ गया अच्छा पर फिर्स्ट पार्ट तो अपना रहे गया बातों बातों में ठीक है यह था कोश्चन नमबर 34 इसका फिर्स्ट पार्ट क्या था बेटा फर्स्ट पार्ट में D.P. और D.L. फिर्स्ट पार्ट में क्या बेटा D.P. और D.L. आपको देखना है कि यह किस किस ट्रैंगल में आ रहा है DP और PL ये रहा DP ये रहा PL DC और BL ये रहा DC और ये रहा BL तो यानि कि हम अगर ये वाली दो ट्रेंगल लेके इनको similar कर दें तो corresponding sides equal करके कुछ ना कुछ आ सकता है ठीक है? तो मैं दो ट्रेंगल ले रहा हूं बेटा अंदेया तेहान से देखना कैसे ले रहा हूं दोनों ट्रेंगल हां देखो यहां पर आ जाए तो मैं दो ट्रेंगल ले रहा हूं फर्स्ट पार्ड के लिए एक ट्रेंगल रही यह वाली अब इनकी naming क्या करनी है naming उससे according करनी है कि सारा कुछ आम हो सामने आए देखो देहां से ये क्या बन जाएगा P B C और यहां पर बन जाएगा P L and B अब मैंने ये वाली naming वाली triangle क्यों ली बेटा देखो देहां से हमें क्या prove करना है DP upon PL ठीक है same direction की उपर नीचे आती है ये रही DP कहां गया सोरी गलत हो गया ये वाला point D है ये रहा DP और ये रहा PL यही prove करना था DP upon PL ये रहा DP ये रहा PL फिर क्या DC और BL ठीक है ये रहा DC और ये रहा BL समझ गये तो हब हमारा काम क्या रहा गया इनको similar prove करना तो हम क्या करेंगे inner triangle P, D, C and triangle PL अब देखो इन दोनों में क्या होगा बेटा सबसे पहले तो ये P वाला vertical opposite ना बन गया देखा पी वाला vertical opposite बन गया ये रहा P वाला angle और P वाला angle ये बन जाएगा angle D, P, C equals to angle B, P, L ये बन गए vertical opposite angle अच्छा अब दूसरा देखो बेटा क्योंकि ये parallelogram है तो ये वाला B, C और ये वाला ID आपस में parallel है और ये transversal की तरह behave कर रही है तो बेटा जब ये Z बन जाएगी आपको अच्छे से बताया हुआ है छोटी glasses में भी तो ये alternate angle नहीं बनते है C वाला angle और B वाला angle और ये देख लो C वाला angle और B वाला angle corresponding ही तो निकले तो angle D, C, P किसके equal है angle L, B, P के ये क्या थे alternate angles ठीक है और हमें पता है triangle में जब दोनो दो angle similar हो जाते हैं तो वो triangles क्या हो जाती है similar जब दो angle equal हो जाते है तो ये हो गई similar by angle angle similarity समझ गए अब angle angle से similar हो गए तो corresponding side same ratio में होंगी तो D, P upon P, L तो ये क्या बन जाएगा D, P upon D, L किसके equal आ गया बेटा D, C upon L, B समझे तो ये किसके आ गया D, C upon L, B और ये ही अपने को prove करना था first part हो गया prove अच्छा अब third part की तरह बढ़ते हैं बेटा third part में क्या था if LP ratio PD कहा गया ये रहा LP और ये रहा PD अच्छा इनकी ratio दे रखिया 2 ratio 3 तो BP और BC की ratio बतानी है ये रहा BP और ये रहा PC अच्छा अब देखो ये EC triangle के part है न तो ये भी हो सकता है कि यहीं से मिल जाए ये देखो दियान से LP और PD LP और PD कहा है LP और PD अच्छा ये ratio दे रखिया ये देखो दियान से LP ratio PD 2 ratio 3 LP ratio PD ये आगई 2 ratio 3 ठीक है हमें क्या find करना बेटा BP ratio BC BP और BC की ratio find करनी है BP कहा गया ये रहा BP और ये रहा PC तो बेटा ये तो आ तो गया भी ये तो मतलब क्या करना है ये फाल्तू का question ठीक है दो triangle similar होगी तो उनकी corresponding sides का similar होती है तो therefore DP upon PL therefore DP upon PL किसके equal हो जागा बेटा ये रहा DP ये रहा PL ये रहा PC और ये रहा BP ठीक है तो PC upon BP तो ये क्या था 3 by 2 equal to PC upon BP लेकिन हमें जो ratio पूछी है वो BP पहले है PC बाद में तो 2 पहले आएगा 3 बाद में आएगा ये बन जाएगा अपना answer ठीक है चलिए last question पर बढ़ते है 35th number question बड़ा अच्छा application of trigonometry से question है इसमें क्या करना बेटा an aeroplane when flying at a height of 3000 meter fly कर रहा है from the ground passes vertically above another aeroplane ठीक है क्रोस कर रहा है मेरी बात को समझगे कैसी diagram बनेगी कभी तो क्रोस कर रहा है ना उसको देखो diagram क्या बनेगी कुछ इस तरह से बन जाएगी diagram कि इसको next page भी कर लेते हैं यह है question number last 35th number question यह 35th number question में क्या है कि बेटा यह एक aeroplane आपके पास यह रहा है ऐसे करके ठीक है वो ground level से कितनी दूर है 3000 meter ठीक है वो किसी दूसरे aeroplane को पास कर रहा है ठीक है दूसरे aeroplane को पास कर रहा है वो instant when the angles of elevation of two planes from the same point on the ground are 60 and 45 अच्छा एक plane यह रहा दूसरा plane यह रहा ground के किसी same point से उनका elevation क्या 45 or 60 ठीक है तो सबसे पहले तो इसको join कर लो एक line यह रही और एक line यह रही अब अच्छा यह वाला angle obviously कितना बन जाएगा बेटा 45 degree और यह वाला कितना बन जाएगा बेटा 60 degree मेरी बात को समझे अब आप बोलोगे सर आपने छोटे वाला 45 क्यों मनाया बड़े वाला 60 क्यों मनाया बेटा अगर आप प्रोटेक्टर में भी देखो यह देखो ठीक है थोड़ा सा पता नहीं आपको सही लगेगा कि नी यह देखो यह 40 वाला angle है यह 45 वाला angle है तो 45 वाला छोटा angle है लेकिन यह 60 वाला बड़ा angle है 45 वाला सिर्फ इतना angle है लेकिन 60 वाला इतना बड़ा angle है बरी बात को समझ गए तो इसी वाज़े से मैं 45 वाला angle चोटा 60 वाला बड़ा ले रहा हूँ तो अब आप इनकी naming कर दो A, B, C and D अच्छा अपने को find out क्या करना बड़ा find the vertical distance between the planes at instant also find the distance of first plane from the point of observation तो find out क्या करना है find the vertical distance मतलब इन दोनों planes में यह जो B से लेके C तक distance इसको find करना बड़ा यह 3000 पूरा है ठीक है तो यह मान लो इतना जो distance find करना वो क्या है X तो यहां से लेके यहां तक क्या बच गया बेटा 3000 minus X बच गया इतना दो clear है ठीक है जी अच्छा अब हमें क्या find करना है इन दोनों airplane के बीच का distance और distance of the first airplane from the point यानि कि यह CDB find करना है ठीक है distance of the first airplane from observation यानि यह CDB find करना है ओके चलो अच्छा उसने first airplane बोला second airplane नहीं बोला अगर second airplane बोले तो BD भी निगालना पड़ेगा मेरी बात को समझगे तो BD भी निगालना पड़ेगा तो बस अब हो जाओ शुरू इन triangle कौन सी triangle ने पहले बेटा यह वह ले ले ABD इन triangle ABD यहां पर देखो perpendicular क्या है AB और अपना base क्या है AD और छोटी वाली triangle का angle कितना था 45 degree ठीक है AB की value 3000 minus X AD we don't know tangent 45 we know it is 1 तो यहां से जो अपना AD है that will come out to be 3000 minus X meters ठीक है यह तो AD आ गया यानि कि base आ गया अच्छा अब बड़ी triangle ले लो कौन सी बेटा ADC ठीक है तो इन बड़ी triangle ADC बड़ी triangle में भी बाई बात है पूरा AC perpendicular upon AD base ठीक है AC perpendicular upon AD base वो क्या बन जाएगा tangent और दूसी triangle में है tangent 60 degree अच्छा AC अब देखो बेटा द्यान से AC क्या है AC तो A से लेके C तक ये तो पूरा distance 3000 given था इसमें तो कोई problem नहीं है तो ये बन जाएगा 3000 upon AD AD की value क्या है 3000 minus X अभी हमने देखा तो 3000 minus X किसके equal हो गया tangent 60 is under root 3 ठीक है तो 3000 minus X को कर दो multiply तो it will be 3000 under root 3 minus X under root 3 समझ गे ठीक है अब यहां से X को find करना है X को find करेंगे तो ये दोनों aeroplane का distance find out हो गया न चलो तो ये 3000 इदर आ जाओ इसको उदर ले जाओ तो ये बन जाएगा wait a minute हाँ तो ये बन जाएगा कुछ X under root 3 equals to 3000 root 3 minus 3000 समझ गे ठीक है तो ये बन जाएगा X equals to 3000 कर दिया common root 3 minus 1 by under root 3 ठीक है कुछ इस तरह का बन जाएगा ये रहा अच्छा अब देखो इसको जरा rationalize कर दो 3000 root 3 minus 1 into root 3 upon root 3 into root 3 ठीक है root 3 से multiply divide कर दिया तो ये बन जाएगा 3000 3 minus root 3 X की value के आगी 1000 times 3 minus under root 3 अच्छा अब देखो question में क्या बोला हुआ question में बोला हुआ कि root 3 को 1.73 use करना है तो यहाँ पे मैं put कर दूँगा 1.73 अच्छा अब इससे क्या फाइदा होगा इससे क्या फाइदा होगा answer आएगा बस तो यह बन गया 1.73 minus करेंगे wait a minute देखो यह आपका 3 आ गया यह आ गया 1.73 इनको कर दो minus यह बन गया 7 यह बन गया 9 minus 72 और यह बन गया 2 minus 1 1 कितना आ गया 1.27 आ गया ठीक है 1.27 अच्छा अब इसका point निकाल लेंगे तो 0 आ जाएगा 0 से 0 cancel कर दिया तो X की value आ गया 1.27 0 meters तो therefore distance क्या था distance between two aeroplanes ठीक है 2 aeroplanes का जो distance है वो कितना आ गया बेटा 1.27 0 meters ठीक है जी अच्छा अब दूसरा क्या find करना था यह point of observation से पहले की distance तो CD find करना hypotenuse तो आपके पास यह पूरा perpendicular भी यह 3000 ठीक है तो आप perpendicular upon hypotenuse क्या हो जाएगा मेरी बात को समझ गए यह लो तो मैं फिर से आ जाता हूँ बड़ी ट्रेंगल पे क्या लिकूंगा in triangle ADC बड़ी ट्रेंगल में गई 3000 CD we have to find out sine 60 is under root 3 by 2 तो CD की value क्या आजएगी 3000 multiply 2 upon under root 3 तो अब क्या कर दो फिर से rationalize कर दो तो 3000 into 2 upon under root 3 तो under root 3 से मैं multiply or divide कर दूँगा rationalize बेटा basically मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मुझे यह 3000 दिख रहा है ताकि मैं यहां पर 3 put करूँ और इसकी कर दूँ cutting तो CD की value क्या आगी 1000 multiply 2 multiply root 3 भई 2 root 3 2 multiply root 3 होगे न अब अगेन फिर से भई बात आगी इसने बोला है कि 1.73 put करके calculation करो root 3 पर छोड़के नहीं आना तो यहां से यहां पर कर देता हूँ मैं CD की value क्या आजएगी 1000 into 2 into 1.73 इसका point निकाल लेंगे तो 100 आजएगा वो बारी 2 zeros मैं cancel कर देता हूँ तो CD कितना आगया यह 0 पीछे 2, 3, 6 2, 7, 0, 14 ओके and 2 और 1, 3 इतने meters आगया तो क्या बोलेंगे हम English में क्या लिखा हुआ था वह हम लिख देंगे क्या था the distance of first plane from the point of observation ठीक है therefore distance of first plane from the point of observation ठीक है जैसे उसने English में पूछा है वैसे wording में हम answer देखे आएंगे equals to 3, 4, 6, 0 ठीक है तो students यह थे आपका section D अगर वीडियो पसंद आई हो तो please do subscribe to the channel for the further updates तो next वीडियो में हम मिलेंगे section E के साथ और इस question paper को खतम करेंगे और फिर हम एक नए sample paper या नए previous year paper के साथ आएंगे तो next में case study करेंगे बड़े अच्छे से बड़े easy बड़े interesting question होने वाले हैं case study के